हलो फ्रेंज, छे मातादी कैसे हैं आप सब दोस्तों 21 सदी का सबसे लंबा खग्रास चंदर ग्रहन होने वाला है और बेहट डराने वाला है आप सभी को मैं बता दू कि खगोल शास्रेओं कि अगर माने तो 27 जुलाई को 21 सदी का सबसे लंबा खगरास चंदर ग्रहन होगा इसी ग्रहन पर बहुत ही खौफसदा होने वाली बाते हैं क्योंकि आशार पुर्णिमा पर 27 जुलाई की रात जो खगरास चंदर ग्रहन होगा चंदर ग्रहन शुरू होने से अंत होने तक करीब करीब 4 घंटे लगने वाले हैं और अगर आप मानें तो 21 सदी का सबसे लंबा चंदर ग्रहन होगा पूरे 104 साल के बाद ये खास संयोग बन रहा है हमारे देश भारत में सबी जगह इसको देखा जा सकेगा और 11 बचकर 45 मिनिट पर रात में शुरू हो जाएगा मध्य रातरी पूरी रहेगी और इसका मोक्ष काल सुबे सुबे 3 बचकर 55 मिनट पर होने वाला है और इसके प्रभाव से विनाशकारी भुकंप, सुनामी, चक्रवात, ज्वाला मुखी, विस्फोर्ट, आगजिनी, भूमी स्खलन, आधी जैसी घटनाए होने के चांसेज हो सकते हैं आपको मैं बता दूँ इसके पहले जब 104 साल के पहले 26 जुलाई 1903 को सबसे लंबा चंदर ग्रहन पड़ा था और उस दोरान ग्रीस में भीशन भुकंप आया था ये बीश्वी सदी का सबसे लंबा चंदर ग्रहन था भारत, बांगलादेश, म्यानमार, चाइना, ताइवान, संयुक्त राज अमेरिका और हवाई दीप, मेकसिको, बहमाज, मुरितानिया, माली, अलजीरिया, नाइज, लीबिया, चाड, मिस्र, साउदी अरब, युएई और ओमन देश में 27 जुलाई को पढ़ने वाला ये च और विमानों के गरबढ़ाने की आशंका बताई जा रही है, ये हो सकता है विनाशकारी भोगौलिक घटनाओं का कारक, इसलिए आप सभी से निवेदन हैं कि सावधानी से रहें, अपने अपने घरों के अंदर रहें, सावधानी पुरवक रहें और साथ ही साथ, जो उपा हो सकता है, हमारे हिंदु धरम में चंद्र ग्रहन के प्रभाव को शुब नहीं माना जाता, बतादू आपको कि चंद्र ग्रहन के दौरान पृत्वी अपनी धूरी पर भ्रहमन करते हुए चंद्रमा और सूरी के बीच आ जाती है, वो मैं बतादू दोस्तों इस चंद्र ग मोबाइल्स का जमाना है, राद भर लोग उठे रहते हैं पर आपको उस दिन मोबाइल्स भी ऑपरेट नहीं करना है, इस दौरान क्योंकि आपकी आँखों पर खतरनाक रेज असर करते हैं, जो कि आपकी आँखों को डामेज कर सकते हैं, इसलिए उस समय संयम रख करके आप आपको जप, ध्यान, ये करें, जो भी तांतरी को पाए है, वो मैं आपको आने वाले समय में बताते जाओंगे अगले, और सयम रख करके जप, पूजा ध्यान आदी करें, आप तेखेंगे कई गुनाफल आपको मिलने वाला है, जो भी स्रेष्ट सादक होते हैं, उनके लि उतने वर्षों तक अरुन्तुद नमक नरक में निवास करता है, सूरी ग्रहन में ग्रहन चार प्रहर पुर्व और चंद्र ग्रहन में तीन प्रहर पुर्व आपको भोजन नहीं करना चाहिए, ये चंद्र ग्रहन है, इसलिए तीन प्रहर पहले आपको भोजन त्याग देन चाहिए यानि नौ घंटे पहले बूड़े हो बालक हो रोगी हो ये डेड़ प्रहर पुरव तक खा सकते हैं यानि कि जो भी बूड़े हो बालक और रोगी हो ये साड़े चार घंटे पहले जो ग्रहन लगने वाला है उसके चार घंटे पहले तक भोजन कर सकते हैं ग्रहन भेट जब शुरू होने वाला हो जब सूतक लगे उस दौरान आपको सारे खाने की चीज़ों हो अपने अलमारिया हो पूजा कस्तलो सभी में कुश या तुलसी के पत्ते आपको डाल देने हैं इससे कोई भी पदार्थ दूशित नहीं होता और जब ग्रहन पुर्ण ह हो जाए तो ध्यान करके जहां जहां अपने कुशा या तुलसी के पत्ते रखे थे वहां से आपको उठा करके उसको फेंग देने चाहिए जो भी पकावा अन्न हो ग्रहन के दौरान अपने रखाओ पहले से ध्यान रखे जादा पकाए नहीं और अगर आपने बहुत सारा बना लिया है तो फिर वो खाना आपको अगले दिन नहीं काना है उसको गाए को कुत्ते को किसी को भी आप डाल करके नया भोजन बना करके खाना खाए ग्रहन बेद के शुरू में ही तिल या कुश मिश्रित जल का उप्योग भी अति आवश्यक परिस्तिती में ही करना चाह ग्रहन का जब स्पर्श हो उस समय स्नान जब मध्य हो ग्रहन का उस समय आपको होम देव पूजन श्राद और अंत में वस्त्र सहित आपको स्नान करना चाहिए जो भी इस्तरियां है सिर धोय बिनास भी स्नान कर सकती है उनको जरूरी नहीं कि सिर पे पानी डाल करके स्नान कर और ग्रहन पूरा होने पर सूर्य या चंद्र जिसका भी ग्रहन हो उसका शुद्ध प्रतिबिम्ब पानी में देख करके भोचन करना चाहिए ग्रहन काल में स्पर्श किये हुए वस्त्र आदी की शुद्धी के बाद उसमें उसे धो देना चाहिए पहले आपको क्या है जब अपना हाने चाहेंगे तो ऐसे ही आपको कपड़े उतार के नहीं फेकने है वस्त्र सहीत आप स्नान करें उस पानी से उसको निचोड़ना नहीं है बस पानी से निकाल करके उसको टांग दियो और फिर अगले दिन आप उसको उन वस्त्रों को जो भी साबून से आदी से धो ग्रहन के सनान में कोई भी मंत्र नहीं बोला जाता इसलिए हर हर गंगे हर हर मिने इस तरह कि कोई भी मंत्र आपको अगर आदत है सनान के समय मंत्र बोलने का तो ग्रहन के समय सनान में कोई भी मंत्र नहीं बोलना चाहिए ट्राइ करें गरम जल से सनान ना करें ठंडा जल ऐसे में भरा हुआ जल्व सर्विस रेष्ट होता है कुई आदी कहीं हो अगर किसी के घर पे तो ठीक है या स्टोरेज में हो तो भी ठीक है और या फिर बहता हुआ साधारन बहते हुए कोई भी सरोवर में अगर मनुशिय स्नान करता है इस दिन तो माना जाता है बहुत अच्छा ह करें नॉर्मल स्नान करें बिलकुल और गुस्तिरियां बिना माथे पे जल दिये स्नान कर सकती है बाकी पुरुषों को पूरा स्नान जरूर करना चाहिए ग्रहन के दौरान आपको गायों को घास देना पक्षियों को अन खिलाना जरूरत मंदों को वस्त्र का दान इन सभी स अनेक पुन्यों की प्राप्ति होती है ग्रहन के दिन पत्ते हो तिनके हो लकडी हो फूल हो ये नहीं तोड़ने चाहिए बाल और वस्त्र नहीं निचोड़ने चाहिए दंत मंजन नहीं करना चाहिए सुई और नुकीली चीजों का इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए ग्रह ग्रहन के समय कोई भी शुब और नया कारिया आपको शुरू नहीं करना चाहिए और ग्रहन के समय सोने से माना जाते हैं मनुष्य रोगी होता है लगू शंका करने से दरिद्रता आती है मल त्यागने से क्रिडा कीडा होता है शरीर में और इस तरी प्रसंग करने से सुवर का जन्म मिलता है उप्तन लगाने से मनुष्य कोडी होता है इसलिए इस दोरान कई लोग सोचे कि चलो पैक लगा ले बैठना है तीन गंटे काटना है नहीं आपको इस दोरान ओम का जब करें ध्यान करें मंत्र बताऊंगी आपको एक सेक आने वाले वीडियो में वो करें और संतान युग जो ग्रिहस्त होते हैं उनके लिए इस तरह का वरत करना नामुम्किन होता है इसलिए उस दिन कम से कम सूतक काल के बाद आपको उपवास रखना चाहिए भगवान वेद व्यास जी ने परम हितकारी वचन कहें है सामान्य दिन से चंद्र ग्रहन में किया गया करम चाहे आप जप करें ध्यान करें द्यान करें कोई भी चीज करें उसका एक लाक गुना और सूर्य ग्रहन अगर हो जाए तो उसमें दस लाक गुना फलदाई माना गया है गंगा जल अगर अगर अधिय आपके पास में हो तो चंद्र ग्रहन में एक करोड गुना और सूर पुरान में बताया गया है कि भुकंप और ग्रहन के अफसर पर पृत्वी को नहीं खोदना चाहिए। इस वजए से जिस समय चंद्र ग्रहन लगा हुआ हो इस समय प्रेगनेंट महिलाओं को घर से बाहर बिल्कुल नहीं निकलना चाहिए। इस मंत्र का चप करना चाहिए। इस से ग्रहन का अनका रात्मक प्रभाव महिला पर और शिशुपन नहीं पड़ता या कम से कम कम हो जाता है। इस दिन सबसे बैस्ट है महिलाओं को आसन मार के अपनी गोध में छोटा सा नारियल रख ले। इस सोना भी वर्जित पताया गया, ट्राय करें कि सोए ना पर अगर आप रोगी हैं तो आप सो सकते हैं। ग्रहन के समय कैची के उप्योग करने की मनाई होती है। कहा जाता है कि इस से शिशु के होट कट जाते हैं। कई स्थानों पर मानिता ऐसी कि ग्रहन के समय गर्वती महिला का स्नोना अशुब होता है और ग्रहन के बाद स्नान करना आवश्यक होता है अन्यता घर्व में पल रहे शिशु को बिमारी लग सकती है। तो गर्वती महिला, सूर्य या चंद्रमा की अगर सीधी किर्णों के संपर्क में आती है तो इसका असर गर्वत शिशु पर जरूर पड़ता है। अगर आप या आपका परिवार गर्वत शिशु पर ग्रहन के असर को लेकर चिंतित है तो घर के अंदर रहें ऐसे भी रात की टाइम है कहीं बाहर जाने की जरुरत नहीं है थोड़े समय के लिए होता है ग्रहन ऐसे में यदि आप इससे जुड़ी परंपराओं का पालन करें तो सबको मन की शांती मिलती है इसमें कोई बात नहीं है तो दोस्तों ये चोटी चोडी बातें आपको ज़रूर ध्यान ये विशेश संयोग बन रहा है तो दोस्तों इस दिन जप ध्यान आदी सरूर करें चोटे चोटे तांतरी कुपाई वशी करन आदी में बताते रहूंगी टोटे टोटके आदी बताऊंगी अगर आप चाहें तो इस दौरान करें और फिर आप देखेंगे सिंदगी में कैसे एक नया मोर आता है अपने सभी फ्रेंड्स फ्यामिली मम्मी पापा भाई बेन बच्चे सभी लोगों से इने जरूर शेयर करें ताकि सभी लोग सावधान हो जाएं और आने वाले जो खुबसूरत चंदर ग्रहने इसका पूरा पूरा फायदा उठा सके कर लीजे उपाय दोस्तों और अपने मम्मी पापा फ्रेंड्स फ्यामिली भाई बच्चे सभी लोगों से शेयर करें और हाँ दोस्तों सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियो इसके थ्रू कनेक्टेड रहें लव यौ फ्रेंड्स टेक क्या मात तादी बंबंबोले नागी